हेलो एवरीवन, इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं structure of XeO3F2, मतलब Xenon Trioxy Difluoride. तो सबसे पहले हम निकालेंगे ज़ेनॉन का हाइब्रिडाइजेशन क्या है, उसमें कौन-कौन से ग्राउंड स्टेट के बाद एक्साइटेड स्टेट लेना है और finally shape of the molecule क्या है। तो चलिए सबसे पहले लेते हैं हाइब्रिडाइजेशन का कैलकुलेशन। जैसे मैंने आपको बताया है कि सिंपल कैलकुलेशन है, जितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन है उसको लिख लीजिए। तो चलिए ज़ेनॉन में 8 हैं तो 1 2 3 4 5 6 7 8, 7 8, टोटल 8 वैलेंस इलेक्ट्रॉन। और यहां पे हम देख रहे हैं कि 3 ऑक्सीजन इन्वॉल्व है और 2 फ्लोरीन है। हर ऑक्सीजन के लिए मुझे चाहिए 2 इलेक्ट्रॉन, तो ये ऑक्सीजन, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन और 2 फ्लोरीन के लिए 2 इलेक्ट्रॉन चाहिए, हर फ्लोरीन के लिए 1 इलेक्ट्रॉन। अब आप यहां पे देखिए कि 1 2 3 4 5, 5 एटम बॉन्डेड हैं और 5 एटम बॉन्डेड का मतलब बॉन्ड पेयर 5, लोन पेयर है ही नहीं। तो यहां पे हम क्या लिखेंगे, bond pair 5, lone pair 0। तो यहां से क्या मिलेगा हमें, इलेक्ट्रॉन पेयर, दोनों को मिला देंगे ये 5। और यदि इलेक्ट्रॉन पेयर 5 है तो हाइब्रिडाइजेशन होगा sp3d। तो पहले हाइब्रिडाइजेशन डिसाइड करेंगे, हाइब्रिडाइजेशन हो गया sp3d। अब sp3d का मतलब हो गया जो इलेक्ट्रॉन पेयर ज्योमेट्री है वो होगा ट्राइगोनल बाइपिरामिडल। अब देखिए एक इलेक्ट्रॉन पेयर ज्योमेट्री है, शेप तो बाद में डिसाइड होगा, पहले हाइब्रिडाइजेशन से हमने डिसाइड किया कि एक्सपेक्टेड ज्योमेट्री जो इलेक्ट्रॉन पेयर ज्योमेट्री है उसको हम लिखेंगे इलेक्ट्रॉन पेयर ज्योमेट्री इज, तो ये हो जाएगा ट्राइगोनल बाइपिरामिडल। अब ट्राइगोनल बाइपिरामिडल हो गया, लेकिन वहां पे अब बॉन्ड भी तो दिख रहा है, ऑक्सीजन है, तो कौन से पाई बॉन्ड है। अब बताइए यहाँ पे दो, टू इंटू थ्री, सिक्स बॉन्ड तो ऑक्सीजन के लिए हो जाएगा और 2 फ्लोरीन के लिए 2 बॉन्ड, मतलब 8 बॉन्ड टोटल बनने वाले हैं। If the number of bonds are 8, then we require 8 number of unpaired electrons. हमें आठों इलेक्ट्रॉन जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन ज़ेनॉन में है सारे के सारे हमें चाहिए अनपेयर्ड। तो चलिए अब ground state and excited state configuration में देखते हैं ज़ेनॉन को हम किस तरह से लेते हैं। ये देखिए ज़ेनॉन ग्राउंड स्टेट में हो गया है five S two and five P six.
ठीक है, देखिए हीलियम फर्स्ट पीरियड में है तो helium, neon, argon, krypton, xenon fifth period में, इसलिए five S two, five P six है। और यहां पे कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो यहां लिखेंगे नो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। हमें तो टारगेट मिला है आठ इलेक्ट्रॉन का, तो ग्राउंड स्टेट से अब हम स्टार्ट करेंगे एक्साइटेड स्टेट। तो चलिए फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट देखते हैं हम लोग। फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट यहां पे होगा five S two, five P five. और मालूम है ना आपको कि एक्साइटेड स्टेट में ऑर्बिट नंबर चेंज नहीं होता है, उसी ऑर्बिट में एक सब एनर्जी लेवल से दूसरे सब एनर्जी लेवल में इलेक्ट्रॉन जाएगा। लेकिन ध्यान रखना है कि जो अनपेयर्ड है उसको हम पेयर नहीं करेंगे, जो पेयर्ड है उसको अनपेयर्ड बनाएंगे। तो यहां से हो जाएगा फाइव डी वन, और अब यहां पे फाइव पी फाइव में एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन फाइव डी वन में, तो टोटल कितना हो गया, टू अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। अब हम जाएंगे सेकेंड एक्साइटेड स्टेट। अभी भी देखिए पी में कितने होने चाहिए मैक्सिमम, थ्री अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। जब तक कि थ्री ना हो जाए तब तक वहां से इलेक्ट्रॉन निकलते रहेगा। तो ये हो जाएगा five S two, five P four, five D two, अब ये हो जाएगा फोर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। हर एक्साइटेड स्टेट में दो बढ़ जाता है। ये हो गया five S two, five P three, five D three, ये हो गया आपका सिक्स अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। अब इसके बाद आप देखेंगे कि सिक्स को अब एट बनाने के लिए यहां से भी एक्साइटेड स्टेट हमें मिलेगा, तो ये हो जाएगा फोर्थ एक्साइटेड स्टेट। ये है five S one, five P three and five D four. अब हमारे पास हो गया फाइव एट अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स, क्योंकि एक, तीन, चार और ये डी के अंदर तो मैक्सिमम पांच हो सकते हैं, तो चार ही है ना। तो total number of unpaired electrons हो गए आठ, हमें आठ ही चाहिए था। अब यहां पे हम डिस्ट्रीब्यूशन देखते हैं कैसा होगा। देखिए एस एक है हमारे पास, पी हमारे पास तीन ऑर्बिटल हैं और डी हमारे पास पांच हैं, इस तरह से। अब इलेक्ट्रॉन का डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, एस के अंदर एक है, यहां मतलब सभी जो है अनपेयर्ड हो गई है। ये देखिए डी के अंदर चार है, तो इस तरह से अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स। अब हाइब्रिडाइजेशन हमारा क्या है, एस पी थ्री डी। तो हमें क्या करना है कि एस तीन पी और एक डी इनको लेके जो है इंटरमिक्स कर देना है। तो ये हो गया हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री डी। ये बिल्कुल क्लियर हो गया। अब हमारे पास जो तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हैं ये किस लिए हैं, यही तो पाई बॉन्ड बनाएंगे। हर ऑक्सीजन का डिमांड है एक पाई का, तीन ऑक्सीजन है, तीन मिल जाएगा। यहां लिखेंगे ये जो हमने छोड़ा है लेफ्ट फॉर हो गया ये पाई बॉन्डिंग, ठीक है। तो अभी इलेक्ट्रॉन पेयर ज्योमेट्री जो हमारा है वो है ट्राइगोनल बाइपिरामिडल। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि ट्राइगोनल बाइपिरामिडल हम किस तरह से इसको अलग-अलग करते हैं, ठीक है। अब यहां पे यदि मैं जेनॉन ले लूं, एक मॉडल भी मैंने रेडी रखा है, ये जेनॉन है, और यदि यहां से एक फ्लोरीन ऊपर एक फ्लोरीन नीचे, नहीं देखिए जब मोर इलेक्ट्रोनिगेटिव एटम है तो वो एक्सियल पोजीशन पे होगा, तो ऑक्सीजन से तो ज्यादा ही है फ्लोरीन ना। अब यहां पे हम लेंगे एक ऑक्सीजन यहां पे, दूसरा ऑक्सीजन यहां पे, तीसरा ऑक्सीजन यहां पे, और यहां पे भी एक एक बॉन्ड बना। अब देखिए sp3d में टोटल 5 बॉन्ड बनने चाहिए, तो 1 2 और ये 3 5 हो गया। अब ये जो 3 जो बचे हुए हैं इलेक्ट्रॉन, ये क्या करेंगे, ये बनाएंगे d pi p pi bond. तो यहां से हम देखेंगे एक पाई बॉन्ड ये हो जाएगा, एक पाई बॉन्ड ये हो जाएगा, एक पाई बॉन्ड ये है। तो हमारे पास 3 पाई बॉन्ड बन गए और कोई लोन पेयर नहीं है, इसलिए शेप भी जो है वो ट्राइगोनल बाइपिरामिडल ही होगा। तो यहां पे हम लिखेंगे शेप इज ट्राइगोनल बाइपिरामिडल। अच्छा ये बताइए, आपको ये तो क्लियर है ना कि trigonal bipyramidal electron pair geometry और कई बार शेप जो है अलग होता है क्योंकि वहां पे लोन पेयर होता है, यहां तो लोन पेयर है ही नहीं, तो शेप हो गया ट्राइगोनल बाइपिरामिडल। अब बताइए सिग्मा कितने बने हैं, 1 2 और 3 यहाँ पे 5, तो 5 सिग्मा बाय, अब यहाँ पे जो है हमारे पास हाइब्रिडाइजेशन क्या था, sp3d, और ऑक्सीजन के चाहे फ्लोरीन हो इनका तो sp3d p बनता है। इसके बाद हम देख रहे हैं कि दो तीन जो है पाई बॉन्ड है, 3 pi by d and p, hence 3 d pi p pi bonds. तो 3 d pi p pi bonds बन गया और शेप जो है वो ट्राइगोनल बाइपिरामिडल ही रहा। अब मैं इसको मॉडल से एक्सप्लेन करता हूं किस तरह से हमने लिया है। ये देखिए इस मॉडल में ये sp3d है, sp3d में देखिए 1 2 3, ये देखिए आपको इधर से चलिए हटा देता हूं मैं, ये देखिए ये ट्राइगोनल प्लेनर बेस हो गया और एक इसके ऊपर है और एक नीचे है। तो ये जो फ्लोरीन है ये पर्पल कलर का ये फ्लोरीन है और 1 2 3 ये ऑक्सीजन है। तो ये हो गया ट्राइगोनल बाइपिरामिडल, जहां पे बॉन्ड एंगल आपको मालूम है 90 होगा, 120 होगा और ये 180 तो है ही।
तो इस तरह से जो है, तो बॉन्ड एंगल्स आपको मालूम है, इसलिए मैं वो नहीं लिख रहा हूं। बाकी जो है 90, 120 और 180 ऐसे एक्सियल पोजीशन पे हैं। तो यहाँ पे जो ट्राइगोनल बाइपिरामिडल है उसके अंदर सिग्मा पाई बॉन्ड है। पाई बॉन्ड कौन सा है? डी पाई पी पाई। अब बताइए इसमें पी पाई पी पाई क्यों नहीं है? क्योंकि आपने जो है कोई पी ऑर्बिटल छोड़ा ही नहीं है, सारे के सारे हाइब्रिडाइज कर लिए sp3d में, इसलिए ये हो गया ट्राइगोनल बाइपिरामिडल। और स्ट्रक्चर किसका है? XeO3F2 का। इसको आप नोट कीजिए।